हलो दोस्तों स्वागत अव्यकर टिदव पॉइंट के सेशन में आज का हमारा टॉपिक हम इंडियन वन्हौन राइनो विजन 2020 के बारे में बात करेंगे या फिर इसे इंडियन राइनो विजन 2020 या फिर राइनो विजन 2020 भी खाजाता है जानने की कोशिश करेंगे कि दर असल इन species को इतना endangered क्यों किया गा है या फर इन्हें conserve करने की जुरुरत क्या है और इंडिया ने किस तरीखे का vision जो है लिया हुआ है ताके इस exotic और endemic species को बचाया जा सके आप पिक्चर देख सकते हैं यह one horn rhino है जो के endemic है Indian lands को इसके बारे में भी आगे हम बात करेंगे चर्चा क करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि इतना exotic और इतना important क्यों है एंवर्मेंट की sustainability और protection के लिए one horn rhino are posed for their horns जाहिर सी बात है कि उनका horn ही जो है सबसे बहतरीन चीज़ है उनके पास यह पोच किया जाता है कई medicinal values जो है माने जाते हैं उन horn में होते हैं तो इन्हें मारा जाता है illegal trade के लिए जो है इनके horns के लिए Indian rhino vision 2020 implemented by the department of environment and forest Assam तो Assam की सरकार में specifically इस vision 2020 को launch किया गया है क्योंकि यह one horn rhino जो है वो Assam के खाजी रंगा national park में हमें ज्यादा तर देखने को मिलते हैं और यह one horn Indian rhino जो है वो सिर्फ इंडिया की ही region में देखने को मिलेंगे तो इन सभी को मिलाकर जो है इस one horn rhino को बचाने की कोशिश की जा रही है क्योंकि बहुत ही exotic है और Assam के environment को Assam के उस region के ecosystem के लिए जो है यह बहुत ही significant है Translocations are the backbone of Indian rhino vision 2020 program Translocation यानिके it means the change in location इनके एक location से दूसरे location को इनको change कर जो है देखने को मिलेगी लेकिन Assam सरकार चाहती है के इने Translocate किया जाए और तवाम मानस नैशनल पार्क डिबूर दिखने को मिलेगी जो शिखाओ wildlife sanctuary में इन्हें Translocate करके वहाँ पर भी इन्हें कंजर करने की कोशिश करें और वहाँ पर भी इनकी species की तादाद breed जो है वो बढ़ाने की कोशिश करें मानस नैशनल पार्क वा सेलक्टे अशनल पार्क डिखने को बाकर दिखने की तरीफीश बडे यह पर लिया गाए था और इसी के तहर यह प्रोग्राम में important steps लिए गए थे 10 more rhinos will be moved from Khaziranga National Park before the end of the year तो इसी तरीके की decisions लिए जा रहे है क्योंकि Khaziranga National Park जो है वो बहुत ही famous है, यहाँ पर अच्छे खासी तादद में one-horn rhino मिलेगा लेकिन पूरे Assam का ecosystem, Assam region में जो लग-लग wildlife sanctuaries, ecosystems है, वहाँ पर भी one-horn rhinos को जो है चाहिए के हम उनकी breed, उनकी species वहाँ पर भी बढ़ाएं क्योंकि वहाँ पर भी sustainability अच्छी है इनने survive करने के लिए जो है suitable environment or climate वहाँ पर भी मिल जाएगा The vision of this program is to increase the total rhino foundation is in Assam from 2000 to 3000 by year 2020 and to ensure that these rhinos are distributed over at least 7 protected areas to provide long-term viability of 100 rhino population 2000-3000 इनकी तादाद हो और इनका population एक ही जगह पर सीमित ना हो, एक ही जगह पर concentrated ना हो अलग अलग जगह पर यह फैलें ताके वहाँ पर भी adapt हो जाए और इनकी species जो है, इनकी breeds जो है वो आगे बढ़ें This is one of the important goals of this Indian rhino vision 2020 Concentrating so many rhinos in a single protected area like Khaziranga exposes the species to risk of calamities, that is epidemic floods, massive poaching attempts, etc. जाहिर सी बात है कि एक ही जगह पर यह species अगर मिल जाएगा उन्हें पोच करना भी बहुत easy होगा और कई बार floods वगेरा भी आते हैं खाजी रंगा में, minus paper वगेरा में भी आप में देखा होगा और कई बार epidemics भी आ जाते हैं अगर किसी एक या पर किसी चंद जुन को जो राइनो के वान होन राइनो के जुन को अगर कोई भी disease लग जाए अनिमल डिसीज तो पूरी epidemic जो है वो जितने भी उस रीजन में species हैं उन सभी को effect करेगा और जाहर से बात है अगेन यह species इतनी महनत करके जो बचाई गई है अंजर की गई है वो फिर से endangered हो जाएंगे ये थी चंद बातें आपको जाननी थी India Rhino Vision 2020 के बारे में थैंक ये फर वचिंग मैं वीडियो